C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात की सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के अंतर्गत ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत भाग दो। आइए अब सुनते हैं अध्याय आठ। शीर्षक है ईश्वर की भक्ति। पृष्ठ संख्या 104 अध्याय आठ, ईश्वर से Anurag. आपने लोगों को पूजा पाठ करते अथवा भजन कीर्तन या कव्वाली गाते या चुपचाप ईश्वर के नाम का जाप करते हुए देखा होगा। आपने यह भी गौर किया होगा कि उनमें से कुछ तो इतने भाव विभोर हो जाते हैं कि उनकी आँखों में आँसू भर आते हैं। ईश्वर के प्रति ऐसा प्रेम भाव या गहरी भक्ति उन विभिन्न प्रकार के भक्ति तथा सूफी आंदोलनों की देन है जिसका आठवीं शताब्दी से उद्भव होने लगा। परमेश्वर का विचार। बड़े बड़े राज्यों के उदय होने से पहले भिन्न भिन्न समूहों के लोग अपने अपने देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। जब लोग नगरों के विकास और व्यापार तथा साम्राज्यों के माध्यम से एक साथ आते गए, तब नए नए विचार विकसित होने लगे। एक बात व्यापक रूप से स्वीकार की जाने लगी कि सभी जीवधारी अच्छे तथा बुरे कर्म करते हुए जीवन मरण और पुनर्जीवन के अनंत चक्रों में से गुजरते हैं। इसी प्रकार यह विचार भी गहरे बैठ गया था कि सभी व्यक्ति जन्म के समय भी एक बराबर नहीं होते हैं और यह मान्यता कि सामाजिक विशेषाधिकार किसी उच्च परिवार अथवा ऊँची जाति में पैदा होने के कारण मिलते हैं, कई पांडित्यपूर्ण ग्रंथों का विषय था। अनेक लोग ऐसे विचारों के कारण बेचैन थे। इसलिए वे बुद्ध तथा जैनों के उपदेश की ओर उन्मुख हुए, जिनके अनुसार व्यक्तिगत प्रयासों से सामाजिक अंतरों को दूर किया जा सकता है और पुनर्जन्म के चक्र से छुटकारा पाया जा सकता है। कुछ लोग परमेश्वर संबंधी इस विचार से आकर्षित हुए कि यदि मनुष्य भक्तिभाव से परमेश्वर की शरण में जाए तो परमेश्वर व्यक्ति को इस बंधन से मुक्त कर सकता है। श्रीमद् भगवत गीता में व्यक्त यह विचार सामान्य सन यानी ईसवी सन की प्रारंभिक शताब्दियों में लोकप्रिय हो गया था।
पृष्ठ संख्या 105। इस पाठ पर आगे चलने से पहले इसी पृष्ठ पर दाहिनी ओर एक चित्र दिया गया है और इस चित्र का विवरण इस प्रकार से है। ये चित्र संख्या एक है और इसका वर्णन सुनते हैं। भगवत गीता की किसी दक्षिण भारतीय पांडुलिपि से लिया गया एक पृष्ठ। तो दोस्तों, ये भगवत गीता की किसी दक्षिण भारतीय पांडुलिपि से लिए गए एक पृष्ठ का चित्र है और इसी के साथ साथ नीचे एक बॉक्स, और ये बॉक्स आरंभ होता है प्रश्न के साथ। और आइए सुनते हैं आज का प्रश्न। आज भी आप स्थानीय मिथक तथा किस्से कहानियों की इस प्रक्रिया को व्यापक स्वीकृति पाते हुए देख सकते हैं। क्या आप अपने आसपास कुछ ऐसे उदाहरण ढूंढ सकते हैं? और अब सुनते हैं पाठ। विशद धार्मिक अनुष्ठानों के माध्यम से शिव, विष्णु तथा दुर्गा को परम देवी देवताओं के रूप में पूजा जाने लगा। साथ साथ भिन्न भिन्न क्षेत्रों में पूजे जाने वाले देवों एवं देवियों को शिव, विष्णु या दुर्गा का रूप माना जाने लगा। इसी प्रक्रिया में स्थानीय मिथक तथा किस्से कहानियां पौराणिक कथाओं के अंग बन गए। पुराणों में पूजा की जिन पद्धतियों की अनुशंसा की गई थी, उन्हें स्थानीय पंथों में भी अपनाया जाने लगा। आगे चलकर पुराणों में भी इस बात का उल्लेख किया गया है कि भक्त भले ही किसी भी जाति पांति का हो, वह सच्ची भक्ति से ईश्वर की कृपा प्राप्त कर सकता है। भक्ति की विचारधारा इतनी अधिक लोकप्रिय हो गई कि बौद्धों और जैन मतावलंबियों ने भी इन विश्वासों को अपना लिया। दक्षिण भारत में भक्ति का एक नया प्रकार, नयनार और अलवार। सातवीं से नौवीं शताब्दियों के बीच कुछ नए धार्मिक आंदोलनों का प्रादुर्भाव हुआ। इन आंदोलनों का नेतृत्व नयनारों यानी शैव संतों और अलवारों यानी वैष्णव संतों ने किया। ये संत सभी जातियों के थे, जिनमें पुलैया और पनार जैसी अस्पृश्य समझी जाने वाली जातियों के लोग भी शामिल थे। वे बौद्धों और जैनों के कटु आलोचक थे और शिव तथा विष्णु के प्रति सच्चे प्रेम को मुक्ति का मार्ग बताते थे। उन्होंने संगम साहित्य, जो तमिल साहित्य का प्राचीनतम उदाहरण है और सामान्य सन यानी ईसवी सन की प्रारंभिक शताब्दियों में रचा गया था, में समाहित प्यार और शूरवीरता के आदर्शों को अपनाकर भक्ति के मूल्यों में उनका समावेश किया था।
नयनार और अलवार घुमक्कड़ साधु संत थे। वे जिस किसी स्थान या गाँव में जाते, वहाँ के स्थानीय देवी देवताओं की प्रशंसा में सुंदर कविताएँ रचकर उन्हें संगीतबद्ध कर दिया करते थे। पृष्ठ संख्या 106। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर है एक बॉक्स और इस बॉक्स का शीर्षक है नयनार और अलवार। आइए सुनते हैं नयनार और अलवार के बारे में। कुल मिलाकर तिरसठ नयनार ऐसे थे जो कुम्हार, अस्पृश्य कामगार, किसान, शिकारी, सैनिक, ब्राह्मण और मुखिया जैसी अनेक जातियों में पैदा हुए थे। उनमें सर्वाधिक प्रसिद्ध थे अप्पार, संबदर, सुरंदार और माणिक्यवसगार। उनके गीतों के दो संकलन हैं, तेवरम और तिरुवाचकम। अलवार संत संख्या में बारह थे। वे भी भिन्न भिन्न प्रकार की पृष्ठभूमि से आए थे। उनमें से सर्वाधिक प्रसिद्ध थे पेरिय अलवार, उनकी पुत्री अंडाल, तोंडर डिपोड्डी अलवार और नम्मा अलवार। उनके गीत दिव्य प्रबंधम में संकलित हैं। आइए इस समय कुछ शब्दों को समझें। धार्मिक जीवनी, जिसका अर्थ है संत जीवनी लेखन, यानी संतों की जीवनियों को लिखना। पाठ में चलने से पहले साथियों, यहाँ नजर डालते हैं चित्र संख्या दो पर, और ये माणिक्य व सगार की एक कांस्य प्रतिमा है। अब आइए सुनते हैं पाठ। दसवीं से बारहवीं सदियों के बीच चोल और पांड्यन राजाओं ने उन अनेक धार्मिक स्थलों पर विशाल मंदिर बनवा दिए जहाँ की संत कवियों ने यात्रा की थी। इस प्रकार भक्ति परंपरा और मंदिर पूजा के बीच गहरे संबंध स्थापित हो गए। यही वह समय था जब उनकी कविताओं का संकलन तैयार किया गया था। इसके अलावा अलवारों तथा नयनार संतों की धार्मिक जीवनियाँ भी रची गईं। आज हम भक्ति परंपरा के इतिहास लेखन में इन जीवनियों का स्रोत के रूप में उपयोग करते हैं। इसी पृष्ठ पर, यानी पृष्ठ संख्या 106 पर एक बॉक्स सबसे नीचे, और इसका शीर्षक है भक्त और भगवान, और यह है माणिक्य व सगार की एक रचना। इसमें इस प्रकार से लिखा हुआ है, मेरे हाड़ मांस के इस घृणित पुतले में तुम आए जैसे यह कोई सोने का मंदिर हो। मेरे कृपालु प्रभु, मेरे विशुद्धतम रत्न, तुमने मुझे सांत्वना देकर बचा लिया।
तुमने मेरा दुख, मेरा जन्म मृत्यु का कष्ट और माया मोह हर लिया और मुझे मुक्त कर दिया। हे ब्रह्मानंद, हे प्रकाशमय, मैंने तुम में शरण ली है और मैं तुमसे कभी दूर नहीं हो सकता। साथियों, इसी बॉक्स में नीचे इस कविता के बारे में प्रश्न है और प्रश्न है कि बताइए, कवि ने भगवान के साथ अपने संबंध का इस कविता में कैसा वर्णन किया है? पृष्ठ संख्या 107 दर्शन और भक्ति। भारत के सर्वाधिक प्रभावशाली दार्शनिकों में से एक शंकर का जन्म आठवीं शताब्दी में केरल प्रदेश में हुआ था। वे अद्वैतवाद के समर्थक थे, जिसके अनुसार जीवात्मा और परमात्मा जो परम सत्य है, दोनों एक ही हैं। उन्होंने यह शिक्षा दी कि ब्रह्मा जो एकमात्र या परम सत्य है, वह निर्गुण और निराकार है। शंकर ने हमारे चारों ओर के संसार को मिथ्या या माया माना और संसार का परित्याग करने अर्थात संन्यास लेने और ब्रह्मा की सही प्रकृति को समझने और मोक्ष प्राप्त करने के लिए ज्ञान के मार्ग को अपनाने का उपदेश दिया। रामानुज ग्यारहवीं शताब्दी में तमिलनाडु में पैदा हुए थे। वे विष्णु भक्त अलवार संतों से बहुत प्रभावित थे। उनके अनुसार मोक्ष प्राप्त करने का उपाय विष्णु के प्रति अनन्य भक्ति भाव रखना है। भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि से भक्त उनके साथ एकाकार होने का परमानंद प्राप्त कर सकता है। रामानुज ने विशिष्टता द्वैत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया, जिसके अनुसार आत्मा परमात्मा से जुड़ने के बाद भी अपनी अलग सत्ता बनाए रखती है। रामानुज के सिद्धांत ने भक्ति की नई धारा को बहुत प्रेरित किया, जो परवर्ती काल में उत्तर भारत में विकसित हुई। पाठ में चलने से पहले एक बॉक्स प्रश्न चिन्ह के साथ, और ये प्रश्न आपके लिए। आइए सुनते हैं प्रश्न। शंकर या रामानुज के विचारों के बारे में कुछ और पता लगाने का प्रयत्न करें। अब आइए सुनते हैं पाठ। बसवन्ना का वीर शैववाद।
साथियों, हमने पहले पढ़ा कि तमिल भक्ति आंदोलन और मंदिर पूजा के बीच क्या संबंध थे। इसके परिणाम स्वरूप जो प्रतिक्रिया हुई वह बसवन्ना और अल्लम्मा प्रभु और अक्क महादेवी जैसे उसके साथियों द्वारा प्रारंभ किए गए वीरशैव आंदोलन में स्पष्टतः दिखाई देती है। यह आंदोलन बारहवीं शताब्दी के मध्य में कर्नाटक में प्रारंभ हुआ था। वीर शैवों ने सभी व्यक्तियों की समानता के पक्ष में और जाति तथा नारी के प्रति व्यवहार के बारे में ब्राह्मणवादी विचारधारा के विरुद्ध अपने प्रबल तर्क प्रस्तुत किए। इसके अलावा वे सभी प्रकार के कर्म कांडों और मूर्ति पूजा के विरोधी थे। पृष्ठ संख्या 108। तो साथियों, सबसे पहले नजर डालते हैं एक बॉक्स पर और इस बॉक्स का शीर्षक है वीर शैवों के वचन। आइए सुनते हैं। नीचे कुछ वचन या कथन दिए गए हैं जो बसवन्ना के बताए जाते हैं। आइए सुने। धनवान लोग शिव के लिए मंदिर बनाते हैं। मैं एक गरीब आदमी क्या करूँगा? मेरी टांगें खंभे हैं, शरीर तीर्थ मंदिर है, सिर उसकी छतरी है, सोने की बनी हुई। जरा सुनो नदी संगम के प्रभु, खड़ी हुई चीजें कभी गिर जाएँगी, लेकिन चलने वाली सदा चलती रहेंगी। एक प्रश्न आपके लिए, बसवन्ना ईश्वर को कौन सा मंदिर अर्पित कर रहा है? बताइए। पाठ में चलने से पहले कुछ और जानकारी आपके लिए जो इसी पृष्ठ में बाईं ओर है। महाराष्ट्र के ज्ञानेश्वर नामदेव, एकनाथ और तुकाराम जैसे वैष्णव संत कवि भगवान विट्ठल के उपासक थे। भगवान विट्ठल की आराधना ने बारकारी संप्रदाय को जन्म दिया, जो पंढरपुर की वार्षिक तीर्थ यात्रा पर जोर देता है। विट्ठल संप्रदाय का भक्ति के शक्तिशाली उपादान के रूप में उदय हुआ तथा लोगों में काफी लोकप्रिय हुआ। अब आइए सुनते हैं पाठ। महाराष्ट्र के संत। तेरहवीं से सत्रहवीं शताब्दी तक महाराष्ट्र में अनेकानेक कवि संत हुए, जिनके सरल मराठी भाषा में लिखे गए गीत आज भी जन मन को प्रेरित करते हैं।
उन संतों में सबसे महत्वपूर्ण थे ज्ञानेश्वर, नामदेव, एकनाथ और तुकाराम तथा सखूबाई जैसी स्त्रियाँ तथा चोखा मेड़ा का परिवार, जो अस्पृश्य समझी जाने वाली महार जाति का था। भक्ति की यह क्षेत्रीय परंपरा पंढरपुर में विट्ठल यानी विष्णु का एक रूप पर और जन मन के हृदय में विराजमान व्यक्तिगत देव यानी ईश्वर संबंधी विचारों पर केंद्रित थी। इन संत कवियों ने सभी प्रकार के कर्मकांडों, पवित्रता के ढोंगों और जन्म पर आधारित सामाजिक अंतरों का विरोध किया। यहाँ तक कि उन्होंने सन्यास के विचार को भी ठुकरा दिया और किसी भी अन्य व्यक्ति की तरह रोजी रोटी कमाते हुए परिवार के साथ रहने और विनम्रतापूर्वक जरूरतमंद साथियों की सेवा करते हुए जीवन बिताने को अधिक पसंद किया। उन्होंने इस बात पर बल दिया कि असली भक्ति दूसरों के दुखों को बांट लेना है। पृष्ठ संख्या 109। इससे एक नए मानवतावादी विचार का उद्भव हुआ, जैसा कि सुप्रसिद्ध गुजराती संत नरसी मेहता ने कहा था, वैष्णव जन तो तैने कहिए पीर पराई जाने रे। और साथियों, अब हमारे सामने फिर एक बॉक्स। बॉक्स का शीर्षक है सामाजिक व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह। आइए सुनते हैं, ये संत तुकाराम का एक अभंग यानी मराठी भक्ति गीत है। आइए सुनते हैं। जो दीन दुखियों पीड़ितों को अपना समझता है वही संत है, क्योंकि ईश्वर उसके साथ है। वह हर एक परित्यक्त व्यक्ति को अपने दिल से लगाए रखता है। वह एक दास के साथ भी अपने पुत्र जैसा व्यवहार करता है। तुकाराम का कहना है, मैं यह कहते कहते कभी नहीं थकूँगा कि ऐसा व्यक्ति स्वयं ईश्वर है। यहाँ चोखामेला के पुत्र द्वारा रचित एक अभंग दिया जा रहा है। आइए सुनते हैं। तुमने हमें नीची जाति का बनाया। मेरे महाप्रभु, तुम स्वयं यह स्थिति स्वीकार करके तो देखो कि हमें जीवन भर जूठन खानी पड़ती है। इसके लिए मेरे प्रभु तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम तो हमारे घर में खा चुके हो, तुम इससे कैसे इनकार कर सकते हो? चोखा का बेटा कर्मा मेला पूछता है, बताओ प्रभु, तुमने मुझे जिंदगी क्यों दी? इस कविता के बाद आपके लिए कुछ करने को। इन रचनाओं में अभिव्यक्त सामाजिक व्यवस्था के विचारों के बारे में चर्चा करें।
पृष्ठ संख्या 110। साथियों, पाठ में चलने से पहले इस पृष्ठ पर सबसे पहले एक चित्र, और यह है चित्र संख्या तीन। और इस चित्र में आग के आसपास तपस्वियों के समूह को दिखाया गया है। आइए सुनते हैं पाठ। नाथपंथी, सिद्ध और योगी। साथियों, इस काल में अनेक ऐसे धार्मिक समूह उभरे जिन्होंने साधारण तर्क वितर्क का सहारा लेकर रूढ़िवादी धर्म के कर्मकांडों और अन्य बनावटी पहलुओं तथा समाज व्यवस्था की आलोचना की। उनमें नाथपंथी, सिद्धाचार और योगी जन उल्लेखनीय हैं। उन्होंने संसार का परित्याग करने का समर्थन किया। उनके विचार से निराकार परम सत्य का चिंतन मनन और उसके साथ एक हो जाने की अनुभूति ही मोक्ष का मार्ग है। इसके लिए उन्होंने योगासन, प्राणायाम और चिंतन मनन जैसी क्रियाओं के माध्यम से मन एवं शरीर को कठोर प्रशिक्षण देने की आवश्यकता पर बल दिया। ये समूह खास तौर पर नीची कही जाने वाली जातियों में बहुत लोकप्रिय हुए। उनके द्वारा की गई रूढ़िवादी धर्म की आलोचना ने भक्ति मार्गीय धर्म के लिए आधार तैयार किया, जो आगे चलकर उत्तरी भारत में लोकप्रिय शक्ति बना। अब आइए सुनते हैं इस्लाम और सूफी मत। संतों और सूफियों में बहुत अधिक समानता थी। यहाँ तक कि यह भी माना जाता है कि उन्होंने आपस में कई विचारों का आदान प्रदान किया और उन्हें अपनाया। सूफी मुसलमान रहस्यवादी थे। वे धर्म के बाहरी आडंबरों को अस्वीकार करते हुए ईश्वर के प्रति प्रेम और भक्ति तथा सभी मनुष्यों के प्रति दया भाव रखने पर बल देते थे। इस्लाम ने एकेश्वरवाद यानी एक अल्लाह के प्रति पूर्ण समर्पण का दृढ़ता से प्रचार किया। आठवीं और नौवीं शताब्दी में धार्मिक विद्वानों ने पवित्र कानून यानी शरिया और इस्लामिक धर्मशास्त्र के विभिन्न पहलुओं को विकसित किया। इस्लाम धीरे-धीरे और जटिल होता गया, जबकि सूफियों ने एक अलग रास्ता दिखाया जिसने ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत समर्पण पर बल दिया। सूफी लोगों ने मुस्लिम धार्मिक विद्वानों द्वारा निर्धारित विशद कर्मकांड और आचार संहिता को बहुत कुछ अस्वीकार कर दिया। वे ईश्वर के साथ ठीक उसी प्रकार जुड़े रहना चाहते थे जिस प्रकार एक प्रेमी दुनिया की परवाह किए बिना अपनी प्रियतमा के साथ जुड़े रहना चाहता है।
पृष्ठ संख्या 111। संत कवियों की तरह सूफी लोग भी अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए काव्य रचना किया करते थे। गद्य में एक विस्तृत साहित्य तथा कई किस्से कहानियाँ इन सूफी संतों के इर्द गिर्द विकसित हुई। मध्य एशिया के महान सूफी संतों में गज्जाली, रूमी और सादी के नाम उल्लेखनीय हैं। नाथपंथियों, सिद्धों और योगियों की तरह सूफी भी यही मानते थे कि दुनिया के प्रति अलग नजरिया अपनाने के लिए दिल को सिखाया पढ़ाया जा सकता है। उन्होंने किसी औलिया या पीर की देखरेख में जिक्र यानी नाम का जाप, चिंतन, समा यानी गाना, रक्स यानी नृत्य, नीति चर्चा, सांस पर नियंत्रण आदि के जरिए प्रशिक्षण की विस्तृत रीतियों का विकास किया। इस प्रकार आध्यात्मिक सूफी उस्तादों की पीढ़ियों और सिलसिलाओं का प्रादुर्भाव हुआ। इनमें से हरेक सिलसिला निर्देशों व धार्मिक क्रियाओं का थोड़ा बहुत अलग तरीका अपनाती थी। यहाँ एक चित्र है, चित्र संख्या चार, इसका शीर्षक है आनंदित सूफी। अब आपके लिए सुनने के लिए कुछ और। कश्मीर में पंद्रहवीं एवं सोलहवीं शताब्दी में सूफीवाद के ऋषि पंथ का उदय हुआ। इस पंथ की स्थापना शेख नूरुद्दीन वली, जिन्हें नंद ऋषि के नाम से भी जाना जाता है, ने की और जिसने कश्मीर के लोगों के जीवन पर गहरा प्रभाव डाला है। ऋषि संतों को समर्पित कई स्मारक कश्मीर के कई भागों में पाए जाते हैं। पृष्ठ संख्या 112। पाठ में चलने से पहले एक चित्र, ये है चित्र संख्या पाँच। इसका वर्णन इस प्रकार से है, कुरान की पांडुलिपि से लिया गया एक पृष्ठ, दक्कन परवर्ती पंद्रहवीं शताब्दी का। और आइए इस समय आपका परिचय कराते हैं एक शब्द से, और शब्द है खानकाह, जिसका अर्थ है सूफी संस्था जहाँ सूफी संत अक्सर रहते भी हैं। और आइए अब सुनते हैं पाठ। ग्यारहवीं शताब्दी से अनेक सूफी जन मध्य एशिया से आकर हिंदुस्तान में बसने लगे थे। दिल्ली सल्तनत, जिसका वर्णन अध्याय तीन में किया गया है, उसकी स्थापना के साथ यह प्रक्रिया उस समय और भी मजबूत हो गई जब उपमहाद्वीप में सर्वत्र बड़े-बड़े अनेक सूफी केंद्र विकसित हो गए।
चिश्ती सिलसिला इन सभी सिलसिलों में सबसे अधिक प्रभावशाली था। इसमें औलियाओं की एक लंबी परंपरा थी, जैसे अजमेर के ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती, दिल्ली के कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, पंजाब के बाबा फरीद, दिल्ली के ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया और गुलबर्ग के बंदानवाज गीसुदराज। सूफी संत अपने खानकाहों में विशेष बैठकों का आयोजन करते थे, जहां सभी प्रकार के भक्तगण, जिनमें शाही घरानों के लोग तथा अभिजात और आम लोग भी शामिल होते थे, इन खानकाहों में आते थे। वे आध्यात्मिक विषयों पर चर्चा करते थे। अपनी दुनियादारी की समस्याओं को सुलझाने के लिए संतों से आशीर्वाद मांगते थे अथवा संगीत तथा नृत्य के जलसों में ही शामिल होकर चले जाते थे। अक्सर लोग यह समझते थे कि सूफी औलियाओं के पास चमत्कारिक शक्तियां होती हैं, जिनसे आम लोगों को बीमारियों और तकलीफों से छुटकारा मिल सकता है। सूफी संत की दरगाह एक तीर्थ स्थल बन जाता था, जहां सभी ईमान धर्म के लोग हजारों की संख्या में इकट्ठे होते थे। इसी पृष्ठ 112 पर सबसे नीचे एक चित्र, और इस चित्र का वर्णन इस प्रकार से है: सभी पृष्ठभूमियों के भक्त सूफी दरगाहों पर आते हैं। पृष्ठ संख्या 113। साथियों, इस पृष्ठ पर सबसे पहले एक बॉक्स और बॉक्स का शीर्षक है मालिक यानी प्रभु की खोज। आइए सुनते हैं इस बॉक्स में क्या बताया गया है। आइए सुने। जलालुद्दीन रूमी तेरहवीं सदी का एक महान सूफी शायर था। वह ईरान का रहने वाला था और उसने फारसी में काव्य रचना की। उसकी कृति का एक उद्धरण प्रस्तुत है। आइए उद्धरण सुनते हैं। वह ईसाइयों की सूली पर नहीं था। मैं हिंदू मंदिरों में गया, वहां भी उसका कोई नामो निशान नहीं था। न तो वह ऊंचाइयों में मिला, न ही खाइयों में। मैं मक्का के काबा भी गया, वह वहां भी नहीं था। मैंने उसके बारे में दार्शनिक एविसेन्ना से पूछा। वह एविसेन्ना दार्शनिक की पहुंच से परे था। मैंने फिर अपने दिल में झांका। हम्म, यही उसकी जगह थी। वहीं यानी अपने दिल में मैंने उसे पाया। वह और कहीं नहीं था।
पाठ में चलने से पहले मित्रों, आइए इस समय डालते हैं एक नज़र चित्र संख्या सात पर। और यह चित्र है चैतन्य देव सोलहवीं शताब्दी के बंगाल के एक प्रसिद्ध भक्ति संत। इन्होंने कृष्ण राधा के प्रति निष्काम भक्ति भाव का उपदेश दिया। इस चित्र में आप उनके अनुयायियों के एक समूह को आनंद में नाचते गाते हुए देख सकते हैं। अब आइए सुनते हैं पाठ। तेरहवीं सदी के बाद उत्तरी भारत में भक्ति आंदोलन की एक नई लहर आई। यह एक ऐसा युग था जब इस्लाम, ब्राह्मणवादी हिंदू धर्म, सूफी मत, भक्ति की विभिन्न धाराओं ने और नाथपंथियों, सिद्धों तथा योगियों ने परस्पर एक दूसरे को प्रभावित किया। हमने देखा कि नए नगरों, जिनका उल्लेख आपको अध्याय छह में मिलेगा, और राज्यों, जिनका उल्लेख हमें अध्याय दो, तीन और चार में मिलेगा, इनका उद्भव हो रहा था। और लोग अपने लिए नए-नए व्यवसाय और नई-नई भूमिकाएँ खोज रहे थे। ऐसे लोग विशेष रूप से शिल्पी, कृषक, व्यापारी और मजदूर इन नए संतों के विचारों को सुनने के लिए इकट्ठे हो जाते थे और फिर वे उनका प्रचार करते थे। उनमें से कबीर और बाबा गुरु नानक जैसे कुछ संतों ने सभी आडंबरपूर्ण रूढ़िवादी धर्मों को अस्वीकार कर दिया। तुलसीदास और सूरदास जैसे कुछ अन्य संतों ने उस समय विद्यमान विश्वासों तथा पद्धतियों को स्वीकार करते हुए उन्हें सबकी पहुँच में लाने का प्रयत्न किया। तुलसीदास ने ईश्वर को राम के रूप में धारण किया। अवधि, जो पूर्वी उत्तर प्रदेश की बोली है, उसमें लिखी गई तुलसीदास की रचना रामचरितमानस, उनके भक्ति भाव की अभिव्यक्ति और साहित्यिक कृति दोनों ही दृष्टियों से महत्वपूर्ण है। पृष्ठ संख्या 114। पृष्ठ संख्या 114 में सबसे पहले नजर डालते हैं एक मानचित्र पर, और यह है मानचित्र एक। इसमें दिखाया गया है मुख्य भक्ति संत तथा उनसे जुड़े क्षेत्र। हम इस मानचित्र में देख सकते हैं। और पाठ में चलने से पहले इस समय कुछ और जानकारियाँ आपके लिए। शंकर देव की भक्ति का सार, एक शरण नाम धर्म, एक सर्वोच्च सत्ता के प्रति समर्पण के नाम से जाना गया। शंकर देव की शिक्षाएँ भगवत गीता तथा भागवत पुराण पर आधारित हैं। इन्होंने ज्ञान के प्रसार के लिए सत्र या मठों की स्थापना को प्रोत्साहित किया। उनकी प्रमुख रचना में कीर्तन घोष शामिल है। आइए अब सुनते हैं पाठ।
सूरदास श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे। उनकी रचनाएँ सूरसागर, सूर सारावली और साहित्य लहरी में संग्रहित हैं एवं उनके भक्ति भाव को अभिव्यक्त करती हैं। असम के शंकरदेव, परवर्ती पंद्रहवीं शताब्दी, जो इन्हीं के समकालीन थे, ने विष्णु की भक्ति पर बल दिया और असमिया भाषा में कविताएँ तथा नाटक लिखे। उन्होंने ही नामधर यानी कविता पाठ और प्रार्थना गृह स्थापित करने की पद्धति चलाई, जो आज तक चल रही है। इस परंपरा में दादू दयाल, रविदास और मीराबाई जैसे संत भी शामिल थे। मीराबाई एक राजपूत राजकुमारी थीं, जिनका विवाह 16वीं शताब्दी में मेवाड़ के एक राजसी घराने में हुआ था। मीराबाई रविदास, जो अस्पृश्य जाति के माने जाते थे, की अनुयायी बन गईं। वे कृष्ण के प्रति समर्पित थीं और उन्होंने अपने गहरे भक्ति भाव को कई भजनों में अभिव्यक्त किया है। पृष्ठ संख्या 115। उनके गीतों ने उच्च जातियों के रीतियों नियमों को खुली चुनौती दी तथा ये गीत राजस्थान व गुजरात के जनसाधारण में बहुत लोकप्रिय हुए। इन संतों में से अधिकांश का विशिष्ट अभिलक्षण यह है कि इनकी कृतियाँ क्षेत्रीय भाषाओं में रची गईं और इन्हें आसानी से गाया जा सकता था। इसलिए ये बेहद लोकप्रिय हुई और पीढ़ी दर पीढ़ी मौखिक रूप से चलती रहीं। प्रायः इन गीतों के प्रसारण में सर्वाधिक निर्धन, सर्वाधिक वंचित समुदाय और महिलाओं की भूमिका रही है। प्रसारण की इस प्रक्रिया में ये सभी लोग अक्सर अपने अनुभव भी जोड़ देते थे। इस तरह आज मिलने वाले गीत संतों की रचनाएँ तो है ही, साथ ही साथ उन पीढ़ियों के लोगों की रचनाएँ मानी जा सकती हैं जो उन्हें गाया करते थे। वे हमारी जीती जागती जन संस्कृति का अंग बन गई हैं। अगले पृष्ठ पर चलने से पहले आपके लिए एक जानकारी और उसके बाद एक बॉक्स। आइए जानकारी लेते हैं। भक्ति संतों का एक महत्वपूर्ण योगदान संगीत के विकास में था। बंगाल के जयदेव ने संस्कृत में गीत गोविंद की रचना की, जिसमें हर गीत एक विशेष राग और ताल में रचित है। संगीत पर इन संतों का एक महत्वपूर्ण प्रभाव भजन कीर्तन और अभंग का प्रयोग था। इन गीतों ने जो मनोभावनात्मक अनुभवों पर बल देते हैं, जनमानस को ज्यादा आकर्षित किया।
इसी पृष्ठ पर एक बॉक्स और बॉक्स का शीर्षक है, राणा के राजमहल से परे, मीरा द्वारा रचा गया गीत। लोक लाज कुलरा मरजादा जगमा जेकणा राख्यारी, महल अटारी हम सब त्यागे, त्याग्यो थारो वसनो सहर, राणा जी थे क्याणे राखो म्हासू बैर। बिखलो प्यालो राणा भेज्या, पीवा मीरा हासारी। बार न बाको भयो गरल, अमृत ज्यो पियो, राणा थे क्याणे राखो महासू बैर। और नीचे आपके लिए एक प्रश्न, आपके विचार से मीरा ने राणा का राजमहल क्यों छोड़ा? पृष्ठ संख्या 116। कबीर, नजदीक से एक नजर। कबीर संभवतः पंद्रहवीं सोलहवीं सदी में हुए थे। वे एक अत्यधिक प्रभावशाली संत थे। उनका पालन पोषण बनारस में या उसके आसपास के एक मुसलमान जुलाहा यानी बुनकर परिवार में हुआ था। उनके जीवन के बारे में हमारे पास बहुत कम विश्वसनीय जानकारी है। हमें उनके विचारों की जानकारी उनकी साखियों और पदों के विशाल संग्रह से मिलती है, जिनके बारे में यह कहा जाता है कि इनकी रचना तो कबीर ने की थी, परंतु ये घुमंतु भजन गायकों द्वारा गाए जाते थे। इनमें से कुछ भजन गुरु ग्रंथ साहब, पंचवाणी और बीजक में संग्रहित एवं सुरक्षित हैं। एक बॉक्स, बॉक्स का शीर्षक है सच्चे प्रभु की खोज में। ये कबीर की रचना है। आइए सुनते हैं। अलह राम जीऊं तेरे नाई, बंदे उपरी मिहर करो मेरे साईं। क्या ले माटी भुईसू, मारे क्या जल देह न्यावे, जो करें मस्कीन सतावे, गून ही रहे छिपाएं। ब्राह्मण ब्यारसी करें चौबीसो, काजी महरम जान, ग्यारह मास जुदे क्यों किए, एक ही माही समान। पूरबी दिशा हरि का बासा, पश्चिम अलह मुकामा, दिल ही खोजी दिलय भीतरी, इहाँ राम रही माना। और यही एक चित्र भी हम देख सकते हैं, चित्र संख्या 9, और इसमें करघे पर काम करते हुए कबीर जी का चित्र दिखाया गया है। एक प्रश्न, इन दोहों में किए गए विचार किस रूप में बसवन्ना और जलालुद्दीन रूमी के विचारों से समानता या भिन्नता रखते हैं?
पृष्ठ संख्या 117। कबीर के उपदेश प्रमुख धार्मिक परंपराओं की पूर्ण एवं प्रचंड अस्वीकृति पर आधारित थे। उनके उपदेशों में ब्राह्मणवादी हिंदू धर्म और इस्लाम दोनों की बाह्य आडंबरपूर्ण पूजा के सभी रूपों का मजाक उड़ाया गया है। उनके काव्य की भाषा बोलचाल की हिंदी थी, जो आम आदमियों द्वारा आसानी से समझी जा सकती थी। उन्होंने कभी-कभी रहस्यमयी भाषा का भी प्रयोग किया, जिसे समझना कठिन होता है। कबीर निराकार परमेश्वर में विश्वास रखते थे। उन्होंने यह उपदेश दिया कि भक्ति के माध्यम से ही मोक्ष यानी मुक्ति प्राप्त हो सकती है। हिंदू तथा मुसलमान दोनों लोग उनके अनुयायी हो गए। पाठ में चलने से पहले आइए डालते हैं एक नज़र चित्र संख्या 10 पर। और चित्र संख्या 10 में दिखाया गया है धार्मिक महानुभावों से चर्चा करते बाबा गुरु नानक। ये उस समय का चित्र बनाया गया है जब वे युवक थे। बाबा गुरु नानक, नजदीक से एक नजर। कबीर की अपेक्षा बाबा गुरु नानक, जिनका काल चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनतालीस तक रहा, के बारे में हम कहीं अधिक जानते हैं। तलवंडी, जो अब पाकिस्तान के ननकाना साहब में है, में जन्म लेने वाले बाबा गुरु नानक ने करतारपुर यानी रावी नदी के तट पर डेरा बाबा नानक में एक केंद्र स्थापित करने से पहले कई यात्राएं की। उन्होंने अपने अनुयायियों के लिए करतारपुर में एक नियमित उपासना पद्धति अपनाई, जिसके अंतर्गत उन्हीं के शब्दों यानी भजनों को गाया जाता था। उनके अनुयायी अपने अपने पहले धर्म या जाति अथवा लिंग भेद को नजरअंदाज करके एक सांझी रसोई में इकट्ठे खाते पीते थे। इसे लंगर कहा जाता था। बाबा गुरु नानक ने उपासना और धार्मिक कार्यों के लिए जो जगह नियुक्त की थी उसे धर्मसाल कहा गया। आज इसे गुरुद्वारा कहते हैं। पंद्रह में अपनी मृत्यु के पूर्व बाबा गुरु नानक ने एक अनुयायी को अपना उत्तराधिकारी चुना। इनका नाम लहणा था, लेकिन ये गुरु अंगद के नाम से जाने गए। गुरु अंगद नाम का महत्व यह था कि गुरु अंगद बाबा गुरु नानक के ही अंग माने गए। गुरु अंगद ने बाबा गुरु नानक की रचनाओं का संग्रह किया और उस संग्रह में अपनी कृतियां भी जोड़ दी।
पृष्ठ संख्या 118। आइए सबसे पहले देखते हैं एक चित्र, चित्र संख्या 11, और यह गुरु ग्रंथ साहब की एक आरंभिक पांडुलिपि का चित्र है। सुनते हैं पाठ। संग्रह एक नई लिपि गुरमुखी में लिखा गया था। गुरु अंगद के तीन उत्तराधिकारियों ने अपनी रचनाएँ नानक के नाम से लिखीं। इन सभी का संग्रह गुरु अर्जन ने 1604 ईस्वी में किया। इस संग्रह में शेख फरीद, संत कबीर, भगत नामदेव और गुरु तेग बहादुर जैसे सूफियों, संतों और गुरुओं की वाणी जोड़ी गई। 1706 ईस्वी में इस बृहत संग्रह को गुरु तेग बहादुर के पुत्र व उत्तराधिकारी गुरु गोविंद सिंह ने प्रमाणित किया। आज इस संग्रह को सिखों के पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहब के नाम से जाना जाता है। सोलहवीं शताब्दी में बाबा गुरु नानक के उत्तराधिकारियों के नेतृत्व में उनके अनुयायियों की संख्या का विस्तार हुआ। ये अनुयायी कई जातियों के थे, परंतु इनमें व्यापारी, कृषक और शिल्पकार ज्यादा थे। इसकी वजह यह हो सकती है कि बाबा गुरु नानक इस बात पर बल दिया करते थे कि उनके अनुयायी गृहस्थ हों और उपयोगी व उत्पादक पेशों से जुड़े हों। अनुयायियों से यह आशा भी की जाती थी कि वे नए समुदाय के सामान्य कोष में योगदान देंगे। सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ से ही केंद्रीय गुरुद्वारा हरमंदर साहब यानी स्वर्ण मंदिर के आसपास रामदासपुर शहर यानी अमृतसर विकसित होने लगा था। प्रशासन में यह वस्तुतः स्वायत्त था। आधुनिक इतिहासकार इस युग के सिख समुदाय को राज्य के अंतर्गत राज्य मानते हैं। मुगल सम्राट जहांगीर इस समुदाय को एक संभावित खतरा मानता था। उसने 1606 में गुरु अर्जन को मृत्यु दंड देने का आदेश दिया। सत्रहवीं शताब्दी में सिख आंदोलन का राजनीतिकरण शुरू हो गया, जिसका दूरगामी परिणाम यह हुआ कि 1699 में गुरु गोविंद सिंह ने खालसा की संस्था का निर्माण किया। खालसा पंथ के नाम से जाना जाने वाला सिख समुदाय अब एक राजनैतिक सत्ता बन गया। सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दियों की बदलती हुई ऐतिहासिक परिस्थितियों ने सिख आंदोलन के विकास को प्रभावित किया। शुरू से ही बाबा गुरु नानक के विचारों का सिख आंदोलन पर गहरा प्रभाव पड़ा। उन्होंने एक ईश्वर की उपासना के महत्व पर जोर दिया। उन्होंने आग्रह किया कि जाति, धर्म अथवा लिंग भेद मुक्ति प्राप्ति के लिए कोई मायने नहीं रखते हैं।
पृष्ठ संख्या 119। उनके लिए मुक्ति किसी निष्क्रिय आनंद की स्थिति नहीं थी, बल्कि सक्रिय जीवन व्यतीत करने के साथ-साथ सामाजिक प्रतिबद्धता की निरंतर कोशिशों में ही निहित थी। अपने उपदेश के सार को व्यक्त करने के लिए उन्होंने तीन शब्दों का प्रयोग किया, नाम, दान और स्नान यानी स्नान। नाम से उनका तात्पर्य सही उपासना से था, दान से तात्पर्य था दूसरों का भला करना और स्नान का तात्पर्य था आचार विचार की पवित्रता। आज उनके उपदेशों को नाम जपना, किर्त करना और वंड चकना के रूप में याद किया जाता है। ये अवधारणाएँ भी उचित विश्वास और उपासना, ईमानदारी पूर्ण निर्वाह और संसाधनों को मिल बांटकर प्रयोग करना यानी कि दूसरों की मदद के महत्व को रेखांकित करती हैं। इस तरह बाबा गुरु नानक के समानता के विचारों के सामाजिक राजनीतिक मायने थे। शायद इसी बात से हमें बाबा गुरु नानक और उनके अनुयायियों के इतिहास और कबीर, रविदास एवं दादू जैसे संतों और उनके अनुयायियों, जिनके विचार बाबा गुरु नानक के विचारों के काफी करीब थे, के इतिहास में फर्क को समझने में मदद मिलती है। इस पृष्ठ 119 के अंत में एक बॉक्स और बॉक्स का शीर्षक है मार्टिन लूथर और धर्म सुधार आंदोलन। सोलहवीं सदी का समय यूरोप में भी एक धार्मिक अंतःक्षोभ यानी उथल-पुथल का काल था। तब ईसाई धर्म में अनेक परिवर्तन हुए, जिन्हें लाने वाले महत्वपूर्ण नेताओं में से एक थे मार्टिन लूथर, जिनका जीवन काल चौदह सौ तिरासी से 1546 तक का रहा। लूथर ने यह महसूस किया कि रोमन कैथोलिक चर्च के अनेक आचार व्यवहार बाइबल की शिक्षाओं के विरुद्ध जाते हैं। लूथर ने लैटिन भाषा की बजाय आम लोगों की भाषा के प्रयोग को प्रोत्साहन दिया और बाइबल का जर्मन भाषा में अनुवाद किया। वे दंड मोचन की उस प्रथा के घनघोर विरोधी थे जिसके अंतर्गत पाप कर्मों को क्षमा कराने के लिए चर्च को दान दिया जाता था। छापे खाने के बढ़ते हुए प्रयोग से उनकी रचनाओं का व्यापक रूप से प्रचार प्रसार हुआ। अनेक प्रोटेस्टेंट ईसाई संप्रदाय अपना उद्भव लूथर की शिक्षाओं में ही खोजते हैं। इसी बॉक्स पर एक चित्र है और ये चित्र है मार्टिन लूथर द्वारा जर्मन भाषा में अनुवादित बाइबल का शीर्षक पृष्ठ।
पृष्ठ संख्या 120। कल्पना करें, आप एक बैठक में भाग ले रहे हैं जहाँ एक संत जाति व्यवस्था पर चर्चा कर रहे हैं। इस बातचीत का वर्णन करें। फिर से याद करें। एक, यहाँ दो स्तंभ दिए गए हैं और इन दोनों स्तंभों के बीच में आपको मेल बिठाना है। तो सबसे पहले आपके लिए प्रस्तुत है पहला स्तंभ। इसमें शब्द हैं बुद्ध, शंकरदेव, निजामुद्दीन औलिया, नयनार और अलवार। स्तंभ दो, नामधर, विष्णु की पूजा, सामाजिक अंतरों पर सवाल उठाए, सूफी संत, शिव की पूजा। दो, रिक्त स्थान की पूर्ति करें। क, शंकर रिक्त स्थान के समर्थक थे। ख, रामानुज रिक्त स्थान के द्वारा प्रभावित हुए थे। ग, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान और रिक्त स्थान वीरशैव मत के समर्थक थे। घ, रिक्त स्थान महाराष्ट्र में भक्ति परंपरा का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। तीन, नाथपंथियों, सिद्धों और योगियों के विश्वासों और आचार व्यवहारों का वर्णन करें। चार, कबीर द्वारा अभिव्यक्त प्रमुख विचार क्या-क्या थे? उन्होंने इन विचारों को कैसे अभिव्यक्त किया? इसी पृष्ठ संख्या 120 में कुछ बीज शब्द दिए हुए हैं। बीज शब्दों का अर्थ है इन शब्दों का प्रयोग इस अध्याय में हुआ है। आइए इस समय इन बीज शब्दों को सुनते हैं। बीज शब्द यानी कीवर्ड। आइए सुने। वीरशैव मत, भक्ति, सूफी, खानकाह। पृष्ठ संख्या 121। आइए समझें। पांच, सूफियों के प्रमुख आचार व्यवहार क्या थे? छह, आपके विचार से बहुत से गुरुओं ने उस समय प्रचलित धार्मिक विश्वासों तथा प्रथाओं को अस्वीकार क्यों किया? सात, बाबा गुरु नानक की मुख्य शिक्षाएँ क्या थीं? आइए विचार करें। आठ, जाति के प्रति वीर शैवों अथवा महाराष्ट्र के संतों का दृष्टिकोण कैसा था? चर्चा करें।
नौ। आपके विचार से जनसाधारण ने मीरा की याद को क्यों सुरक्षित रखा? आइए करके देखें। दस। पता लगाएँ कि क्या आपके आसपास भक्ति परंपरा के संतों से जुड़ी हुई कोई दरगाह, गुरुद्वारा या मंदिर है? इनमें से किसी एक को देखने जाइए और बताइए कि वहाँ आपने क्या देखा और क्या सुना। ग्यारह। इस अध्याय में अनेक संत कवियों की रचनाओं के उद्धरण दिए गए हैं। उनकी कृतियों के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करें और उनकी उन कविताओं को नोट करें जो यहाँ नहीं दी गई हैं। पता लगाएँ कि क्या ये गाई जाती हैं। यदि हाँ तो कैसे गाई जाती हैं और कवियों ने इनमें किन विषयों पर लिखा था। बारह। इस अध्याय में अनेक संत कवियों के नामों का उल्लेख किया गया है, परंतु कुछ की रचनाओं को इस अध्याय में शामिल नहीं किया गया है। उस भाषा के बारे में कुछ और जानकारी प्राप्त करें जिसमें ऐसे कवियों ने अपनी कृतियों की रचना की। क्या उनकी रचनाएँ गाई जाती थीं? उनकी रचनाओं का विषय क्या था? यहाँ अध्याय आठ समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के अंतर्गत इतिहास की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत भाग दो का आठवां अध्याय। शीर्षक था ईश्वर से Anurag. वाचन स्वर अजीत होरो, ध्वन्यांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग शानू मुक्सीम और मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.